Hello everybody, in this video I will solve the general aptitude question. This question are very important for every exam. अब हम फर्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन में दिया है if x ratio y is equal to three ratio four and y ratio z is equal to three ratio four, then x plus y plus z upon three z is equal to, यानी हमको x plus y plus z upon three z की वैल्यू को क्या करना है, फाइंड करना है। अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाइए कि आने वाले वीडियो का आपको जो नोटिफिकेशन मिल जाए, और साथ ही वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिए। अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं। देखिए क्वेश्चन में आपको दिया है x ratio y is equal to three ratio four and y ratio z is equal to three ratio four, यानी x और y का Ratio और y और z का Ratio क्या है, दोनों का सेम है। हम Ratio को अपॉन में भी लिख सकते हैं, x upon y, y upon z, दोनों की वैल्यू क्या है, सेम है। x को हम बोलते हैं न्यूमिनेटर और y को हम बोलते हैं डिनोमिनेटर। अब देखिए दोनों में क्या है, y क्या है हमारा कॉमन है, लेकिन इसकी वैल्यू क्या है, अलग अलग है। अगर हम y की वैल्यू को सेम कर देंगे तो इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर देंगे। तो हम क्या करते हैं, जो हमारे न्यूमिनेटर की वैल्यू है थ्री, उसको न्यूमिनेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी दोनों साइड मल्टीप्लाई करते हैं, और मल्टीप्लाई करने से अगर हमने इसे थ्री से मल्टीप्लाई किया तो इसकी वैल्यू में कोई भी चेंज नहीं होने वाला। थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ठीक है। अब देखिए जो हमारा फर्स्ट वाली इक्वेशन है एक्स अपॉन वाई, वाई में वाई की वैल्यू क्या आ चुकी है, ट्वेल्व आ चुकी है, लेकिन सेकेंड वाली इक्वेशन में वाई अपॉन जेड में वाई की वैल्यू क्या है, थ्री है। अब इस इक्वेशन में इक्वेशन में y की वैल्यू को सेम करने के लिए हम क्या करेंगे, थ्री से ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे। यानी अगर थ्री से फोर को ट्वेल्व को डिवाइड करते हैं तो अपना क्या आता है, फोर, तो फोर आएगा। तो फोर से न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे ही हमने फोर से न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई किया तो इसकी वैल्यू आएगी ट्वेल्व अपॉन सिक्सटीन। यानी हमने y की वैल्यू को क्या कर लिया है, दोनों इक्वेशनों में सेम कर लिया है। जब वैल्यू सेम हो गई है तो अब हम इसे Ratio में लिख सकते हैं, x ratio y ratio z। तो x की वैल्यू कितनी है अपनी नाइन, और y की वैल्यू क्या है ट्वेल्व, और z की वैल्यू कितनी है सिक्सटीन। तो अब हमने इसकी तीनों की वैल्यू को एक साथ लिख लिया है।
मान लेते हैं let x is equal to nine k और y is equal to twelve k और z is equal to sixteen k। अब इस सब की वैल्यू को हम ऊपर वाली इक्वेशन में रखेंगे जिसकी वैल्यू हमको फाइंड करनी है। X की जगह पे क्या रख सकते हैं, नाइन के, y की जगह पे क्या लिख सकते हैं, ट्वेल्व के, और z की जगह पे क्या लिख सकते हैं, सिक्सटीन के। और नीचे क्या है, थ्री जेड, थ्री की जगह जेड की जगह थ्री की जगह पर थ्री लिखेंगे, जेड की जगह पर क्या लिखेंगे, सिक्सटीन के। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो देखते हैं क्या आता है इसकी वैल्यू। अब इसे सॉल्व करने पे क्या आता है, जब सोलह से थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी एट के आ जाएगा। इन तीनों को जोड़ने पे थर्टी सेवन के आएगा और फोर्टी एट के आएगा। और के से के कैंसिल हो जाएगा तो क्या आ जाएगा अपना answer, thirty seven upon forty, forty eight. यानी x plus y plus z upon three z की वैल्यू क्या है, thirty seven upon forty eight. I hope आपको ये समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो ज़रूर इस मेरी वीडियो पे कमेंट कीजिए। अब हम सेकेंड क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए क्या है, the average age of A and B is twenty year. If A is to be replace by C the average would be ninety year. The average age of C and A is twenty year. The age of A B C in order in year are. तो क्वेश्चन में हमसे बोला गया है the average age of A B, A B की एवरेज एज क्या है, ट्वेंटी ईयर है। If the if A is replace by C, अगर ए को रिप्लेस कर दिया है सी ने तो एवरेज एज क्या आ रही है, ninety year. The average age of C and A is twenty year. और तीसरे में हमको क्या दिया गया है, सी और ए की एवरेज एज क्या है, ट्वेंटी ईयर। तो हमको फाइंड करना है age of A B C order in A B C की एज हमको फाइंड करनी है और ऑर्डर में हमको लिखाना है ए बी सी के। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करने जा रहे हैं। देखिए अब हम सेकेंड क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं। हमको क्या दिया है, एवरेज दिया है ए और बी का ट्वेंटी, यानी ए अपॉन ए और बी की आयु को हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे, डिवाइड बाई टू कर देंगे। और बी और सी का एवरेज कितना दिया है हमको, नाइनटीन, यानी हम बी और प्लस बी और सी की आयु को प्लस करेंगे, डिवाइड बाई टू करेंगे। और सी प्लस ए की आयु का एवरेज हमको क्या दिया है, ट्वेंटी वन दिया है। अब हम क्या करेंगे, दोनों की आयु को ऐड करेंगे, प्लस डिवाइड बाई टू करेंगे। अब इस पहली वाली इक्वेशन को हम सब सॉल्व करते हैं तो हमको क्या मिलता है, A plus B is equal to forty. इसको हम फर्स्ट इक्वेशन मान लेते हैं। दूसरी वाली इक्वेशन को हम जब सॉल्व करते हैं तो क्या मिलता है, B plus C is equal to thirty eight. ये सेकेंड इक्वेशन हो जाएगी।
C plus A is equal to forty two, ये हमारी थर्ड इक्वेशन हो जाएगी। अब हम क्या करेंगे, first and second and third equation को क्या करेंगे, तीनों इक्वेशन को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। On adding first comma second and third equation, ठीक है। अब इन इक्वेशनों में क्या है, बी कितनी बार आ रहा है, दो बार, ए कितनी बार आ रहा है, दो बार, सी कितनी बार आ रहा है, दो बार। तो हम इस इक्वेशन को ऐसा लिख सकते हैं, A plus B plus C is equal to तीनों का सम, तीनों का सम क्या हो जाएगा अपना, forty plus thirty eight plus forty two. अब हमने दो बार आया था तो एक बार तो लिख दिया, एक बार क्या कर लिया, बाहर हमने कॉमन निकाल के इसका टू लिख दिया। अगर टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू ए हो जाएगा, टू बी हो जाएगा, टू सी हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगर तीनों को सम करते हैं तो क्या आता है, वन ट्वेंटी आता है। तो A plus B plus C upon into two है। अब ये टू इधर इंटू में इधर आके किसमें हो जाएगा, डिवाइड में। अगर यहाँ डिवाइड में जाएगा तो यहाँ से हटेगा, डिवाइड बाई टू हो जाएगा, यानी A plus B plus C is equal to sixty, ठीक है। अब आसानी से हम क्या कर सकते हैं, ए प्लस बी की वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन से देख सकते हैं। क्या है, ए प्लस बी की वैल्यू क्या है, फोर्टी है। तो फोर्टी की जो ए प्लस बी की जगह पे कितना रख सकते हैं हम, फोर्टी रख रख सकते हैं, और सी को ऐसे रखेंगे तो A forty plus C is equal to sixty है, तो C is equal to sixty minus forty, यानी सी की वैल्यू अपनी आ गई है, सी की वैल्यू हो जाएगी C is equal to sixty minus forty is equal to twenty. अगर सी की वैल्यू एज क्या आ गई है, ट्वेंटी आ चुकी है। अब इसी प्रकार से हम क्या करेंगे, बी की वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हैं। सी की अगर वैल्यू हम यहाँ पे ट्वेंटी रखेंगे तो twenty B plus thirty eight, thirty eight में से अगर हम ट्वेंटी घटा देंगे तो बी की वैल्यू आ जाएगी अपनी एटीन, ठीक है। इसी प्रकार हम ए की वैल्यू भी निकाल लेते हैं। अगर सी की वैल्यू अपनी ट्वेंटी आ चुकी है तो ए को ऐसे रखेंगे और फोर्टी टू में से ट्वेंटी घटाएंगे। जब हमने फोर्टी टू में से ट्वेंटी का माइनस किया तो ट्वेंटी माइनस करने के बाद ए की वैल्यू आ जाएगी अपनी ट्वेंटी टू। यानी क्वेश्चन में हमसे तो पूछा था ए की एज कितनी है, ट्वेंटी टू, बी की एज कितनी है एटीन और सी की एज कितनी है ट्वेंटी। आई होप आपके समझ में एक क्वेश्चन भी आया, आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों तक अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाइए इसे शेयर करके।
देखिए अब हम थर्ड क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे अपना। Two train of same length are running in parallel track in the same direction with the speed 60 kilometre per hour and 19 kilometre per hour respectively. The latter completely cross the former in the 30 second. The length of each train in meter is. तो क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि दो ट्रेनें हैं जिनकी क्या है लंबाई क्या है बिल्कुल सेम है और रनिंग करिए सेम पैरेलल, यानी सेम पैरेलल मीन्स एक ही डायरेक्शन में जा रही है दोनों ट्रेनें और सेम डायरेक्शन में जा रही है, जिसकी फर्स्ट एक ट्रेन की स्पीड कितनी है यानी चाल कितनी है 60 किलोमीटर और दूसरे की चाल कितनी है 19 किलोमीटर है। The latter completely cross of the former in the 30 second. अब बाद में क्या कर रही है एक ट्रेन दूसरे को कम्प्लीटली क्या कर रही है क्रॉस ओवर कर रही है, यानी एक ट्रेन उसको क्या कर रही है उससे आगे चले जा रही है फर्स्ट ट्रेन के। The length of the each train in the metre, प्रत्येक ट्रेन की लेंथ लेंथ बताओ क्या है, the length of each train in the metre, metre में आपको क्या करनी है लेंथ लंबाई फाइंड बतानी है ट्रेन की। चलो अब इस क्वेश्चन को solve करते हैं। देखिए क्वेश्चन को हम solve करने जा रहे हैं। Let the length of both train x metre, माना जो ट्रेन की लंबाई क्या है एक्स मीटर है और जो इसकी रिलेटिव स्पीड ऑफ ट्रेन है जो फर्स्ट ट्रेन की थी 90 मीटर किलोमीटर पर आवर थी और दूसरी ट्रेन की स्पीड कितनी है 60 किलोमीटर पर आवर। तो स्पीड का डिफरेंस कितना आ गया अपना 30 किलोमीटर पर आवर। अब 30 किलोमीटर पर आवर को किलोमीटर को किसमें बदलेंगे मीटर में। जब किलोमीटर को मीटर में बदलेंगे तो 30 गुणा हज़ार करेंगे और आवर को अगर हम मिनट में बदलेंगे तो क्या करेंगे 60 से डिवाइड करेंगे और 60 से अगर हमने डिवाइड कर लिया तो ये मिनट में बदलेगा। हमको किस में चाहिए सेकेंड में चाहिए, क्योंकि जो हमारी स्पीड थी वो किस में आई थी सेकेंड में। आप इसको क्या करेंगे फिर से 60 से डिवाइड करेंगे, डबल जीरो से डबल जीरो कटेगा तो क्या आ जाएगा 30 इंटू टेन अपॉन थर्टी सिक्स। जब इसको हम solve करेंगे आगे को तो क्या आएगा थर्टी अपॉन फाइव बट्टे एटीन, फाइव बट्टे एटीन मीटर पर सेकेंड। ठीक है, यानी हमको रिलेटिव रिलेटिव स्पीड मिल चुकी है अपने ट्रेन की। स्पीड इज इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। स्पीड हमको पता है हमारी क्या है thirty into five upon eighteen और टाइम हमको दिया है क्वेश्चन में थर्टी थर्टी सेकेंड। जब हमने इसको solve किया, आगे को solve करेंगे तो क्या आएगा solve करके ट्वेंटी फाइव अपॉन थ्री, यानी ये किससे कटा पहले थ्री से कटा, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री वन जा थ्री टेन, और फिर कटा टू से, टू से थ्री से कटेगा यह आ जाएगा फिफ्टी, फिफ्टी बट्टे सिक्स, यानी दो से कटा पच्चीस बट्टे थ्री, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक्स हमने डिस्टेंस कितनी मानी थी एक ट्रेन की, एक्स है। अब देखिए एक मैं क्वेश्चन को यहाँ पर समझा रहा हूँ। पहले क्या थी, एक ट्रेन, एक ट्रेन ये है, दूसरी ट्रेन क्या है, ये है। अगर एक ट्रेन ने दूसरी ट्रेन को क्रॉस ओवर किया, यानी इस ये ट्रेन अपनी जगह पे रहेगी, ये ट्रेन क्या होगी, इसकी स्पीड बढ़ी, ये क्या आ गई, इसके आगे आ गई, यानी यहाँ पे आ गई, यानी टोटल डिस्टेंस कितनी हो जाएगी हमारी, इस ट्रेन की लेंथ बराबर इस ट्रेन की लेंथ। अगर एक की एक्स है, दूसरी की कितनी हो जाएगी, एक्स, एक्स एक्स से क्या हो जाएगी, टू एक्स। तो टोटल डिस्टेंस अपनी टू एक्स आ गई। टाइम अपने को हम पता है थर्टी सेकेंड और स्पीड क्या है ट्वेंटी फाइव अपॉन थ्री। अब इसको सॉल्व करेंगे, आगे को तिरछा गुणा कर लेंगे तो six x twenty five upon twenty five into thirty upon six x is equal to twenty five into thirty, तो x is equal to twenty five into thirty, twenty five into thirty upon आएगा टू इंटू थ्री यानी सिक्स। अब थ्री से कटेगा, अगर टू से कट जाएगा तो पंद्रह बार, अब तीन से फिफ्टीन कटेगा तो फाइव बार, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो क्या बचेगा लास्ट में ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव। तो ट्वेंटी फाइव को फाइव से इंटू करेंगे तो क्या आएगा वन ट्वेंटी फाइव मीटर, यानी एक ट्रेन की लेंथ कितनी है one twenty five metre. I hope आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर इसे शेयर और लाइक कमेंट कीजिए। अगर आपको इसी टाइप के क्वेश्चन चाहिए तो इसको ज़रूर कमेंट करके बताइए मुझे। Thanks for watching this video.